अनलोक 3 के तहट मरुधुरा में अब छूट का दाइरा बढ़ा दिया गया है मॉल भी खुले, रेस्टोरेंट भी खुले और जिम भी खोल दिये गये मिनी बसों का और सिटी बसों का संचालन भी शुरू हो गया सेलानियों के लिए प्रेटन स्थल भी खोल दिये गये हाले कि सिनेमा पर बंदिश अभी भी जारी है कोरोना का संकमन घटा है लेकिन खत्रा अभी भी बरकरार है बाजार अनलोक हुए, कोरोना अनलोक नहीं हुआ है मास्क लगाए, सोशल डिस्टेंसिंग की पालना करें और प्रदेश में क्या हालात हैं इसको लेकर हम आपको समय समय पर तस्वीरे भी दिखाते हैं और चलिए आपको अलग-लग संभागों की तस्वीरे दिखाएंगे सबसे पहले राजणी जयपूर का रुख करेंगे सहिो कि शिवेंदर मेरे साथ महां से बने वें तो वहीं कोटा से भवर और जोधपूर से राजीव बने वें सबसे पहले आपका रुख करते हुए शिवेंदर की क्या तस्वीर है चुकि कल नहीं शुरू हो पाई थी मेट्रो लेकिन आज मेट्रो का संचालन शुरू हो गया है कैसी ववस्थाय नजर आई और यात्रिभार कितना नजर आया बिल्कुल जैपूर मेट्रो का संचालन आज सुबह 6 वज कर 20 मिनेट पर सुरू हो गया था और फर्स्ट इंडिया भी समय जैपूर मेट्रो में है मान्सवरोबर मेट्रो स्टेशन से हम सपर स्बूर्त सुरू क्या है जैपूर मेट्रो का एक महिने से लम्बे अंतराल के बाद जोती आज जैपूरण मेट्रो शुरू हुई है क्योंकि कोरोना की दूसरी लेर पीक पर थी इस कारण जैपूर मेट्रो को भी बंद कर दिया गया था बाकी जो सारवजिनक परिबन था उसकी तरह तो आज पहले दिन तो बहुत जाता यात्री में दर नहीं आरे तस्वीरों में आप देख सकते हैं अभी इतने जात्री हैं इस मेट्रो में कि मैं उनको गिन सकता हूं 1,2,3,4,5,6,7,8,9,9,9 मुश्पिल से एक दर्जन जात्री इस समय मेट्रो में है जो मानस रोबर से मेट्रो शुरू हुई है लेकिन अभी ये मानस रोबर से होते हुए निउ आतिस मार्केट, निउ आत मेट्रो के अंदर से ही कोसिस करेंगे कि तस्मीर है बाहर की दिखा दें कि जो फ्लेक्षों में वहाँ पर किस तरह के लोग रहे हैं मेट्रो का तो यह गाड़ी है अभी रुकी हुई है इस समय निउ आतिस मार्केट इस्टेशन पर और यहां से भी कुछ सवारी है इसमें स कण्रों ज्यादा दिक्कत रहती है जाम लगता रहता है तो ऐसे लोगों के लिए जो डेन है का सपर है यहां सै काका कंपром होता है कर में हैं और मेट्रो पूरी वाता अनूक्विलित है दरपर बैठे थे आपको दरमी भी नहीं लगती है वह नजर आ रहे हैं जैपूर मेट्रो जोती और काफी दुनों के बाद जैपूर मेट्रो चलिए लोगों को इंदिजार था जैपूर मेट्रो चलने का क्योंकि एक महीने से अधिक समय पहो गया था मैडम आप कहा जा रहे ह अब न चांदपूल किस लिए घारे आप किस लिए जारे है काम करते हैं आप निर्च शॉपिंग करनी शादी एक्ष्री किलिया बड़िया हो गया ज़ा इसे बाइप जा आप दो ऐसे बड़िया चलता है बसो में तो हालत करा हुआ है तो लोट कर भी आप वापस मेट्रों से आएंगे लास्ट टाइम गए तो तीन से रुपे किराया लग्या किस से गए ते आप अटो में दो तीन जाने से ज़्यादा बढ़ टाइम लगा था कुछ लोग शॉपिंग करने भी जा रहे हैं कुछ लोग ऐसे भी हैं जिनका के चा संचालन बढ़े दिन होगा क्योंकि शाड़े-4 बजे तकुछ जयपऊर मेट्रों चलेगी जोती दिन में जब दुपैर तक मेट्रों चलेगी और आने वाले दिनों में भी मेट्रों का संचालन आगे दे यात्रियों की संक्याय देखिए आप कुछ और यात्री इस station से चड़े हैं अभी हम विवेक वियार metro station पर हैं तो धीरे धीरे जैसे जैसे station बदलते जारे हैं थोड़ी सी यात्रा लेत्रा की जो संक्या है सवारियों की यात्रैयों की जैपुर मेट्रो मे वह भी वर्ती जा रहे है जो अभी मेट्रों का संसाले मेट्रों का संचाले वह चाहर बज कर और इस दोरान हर इस्टेशन पर 10 मिनट के अंतराल से आपको मेट्रो की ट्रेंड मिलेगी अगर माल लीजिए किसी इस्टेशन पर आप गए और वहाँ से मेट्रो निकल गई है तो 10 मिनट के बाद आपको बापस मेट्रो मिलेगी तो ऐसे समय में जब पूरुना के बाद बिल्कुल श्वेन देखिए मैट्रू का संचारन शुरू हो गया है लोगों को अब सुविद्धा अवश्य तोर पर होगी कई और संभागों का रुख कर लेते हैं सयोगी वहां से बने वे हैं अब देखिए कि सब को पता कि जिन्दगी पर लटने लगी है और आप देखिए कि यहां पर जिस गोले बने वे हैं लोगों के लिए हैं और यह बहुत अदिक भीड नहीं है सामने अगर खानपान की जो वेवस्ता है वहां पर रेस्टोन में साब तर पर फरनीचर अटा दिया गया है जिसे कि लोगों की ज़्यदा भीड नहीं हो सोशल डिसेंस की पालना की जा रही है हर कोई जो व्यक्ति है वो मास्क में नजर आ रहा है सेनेटर्स की वेवस्ता य पर साला से देते हैं के देखते हैं अंब की जर्णत तस्वीर सिथ यह कुछ और हो सकती है लाइन या कि मासक लगाए में हैं और आप यह तस्वीरे नहीं की श्यक् pearकलतित्रों मौनी सिंग आको तस्वीर तो आप देख सकते हैं कि लोग जो है अब रूटीन में आने लगे हैं रूटीन में जिस तरीके से आकर कि अब लंबे समय बाद में जब पहुचे हैं शॉपिंग की बात है और तमाम जिस तरीके से सरकार की डारेक्शन है गाइडलाइन है उसकी पालना की जा रही है अचानक सब्सक्राइब करें जिस तरीके से गाइडलाइन जो नहीं दी गई है उसके पीछे वजह साफ ही है कि लोग अगर ध्यान नहीं रखेंगे तो तीस सिलर का खत्रा बराबर बनावा है तो पूरी प्रिकॉशन जो है वो यहां पर ली जा रही है जी बिल्कुल कहीं नहीं कहीं तस्वीर सुखद है लोग यहां नेमो की पालना करते वे राजीव दिखाई दियें और चलिए उद्यापूर का रुक कर ले थे सहयों की रवी वहां से बने वे रवी अनलोग 3 के तहत उद्यापूर की क्या तस्वीर है बिल्कुल देखे जोती अनलोग 3 के तहत जो भी रियायते दी गई यानि की बाजारों में वेपसाईयों के लिए ब्यापार का समय बढ़ाया गया इसके बाद शेहर के बाजारों का मौसम और साथ ही साथ जो प्राकरतिक मौसम है दोनों ही उद्यापूर में सोहाने है प्र रात से जो है हलकी फुलकी बूंदा बांधी शेहर में कई इलाकों में देखी गई ठंडी हवाएं चली हाला कि अभी उमस है लेकिन बादल जो है वो आस्मान में चाय हुए है मौसम सोाना है और दूसरी तरफ मेरे कैमरा सायोगी दिखा रहे हैं शेहर की जो सड़के है उन कि अब चार-पांच वजे तक लोग खरीदारी कर सकते हैं तो ऐसे में समय जो बड़ा है उसके बाद से ग्रहक आराम से अपने सुब्धा अनुसार जो है वाजारों में पहुंच रहे हैं शेहर की सड़कों पर रोनक देखी जा रही है और जिलाप्रशासन और तमाम जो ज होता ही ना बढ़ते हैं और ये जो नजारा है ये बहुत सुकून देने वाला है कि लोग जो है जो भी सड़कों पर हैं तमाम लोगों ने मास्के लगाए हुए हैं सारी जो गाइडलाइन सा उनको फॉलो कर रहे हैं चाहे बाइद पर जा रहे हैं वेक्ति हो या कार में सव सिटी कोटा करूप कर लेते स्वयोगी भावर वहां से बने वे भावर लगातार वहां की व्यापारियों को इंतजार था कि कब नई गाइडलाइन्स के तहत उन्हें छूट दे दी जाए और अब तो तमाम चीज़े खोल दी गई है ऐसे में क्या कोटा में बाजारों में र प्लास्टिक सेंडर वाले की दुकान भी खुल चुकी है राजू ना बोल सकता है ना सुन सकता है केवल देख सकता है और प्लास्टिक जोड करके अपने रोजमर्रे का काम चलाता है तो यह जो रोज खाने कमाने वाले लोग हैं उनको कोरोना की इस बला ने बहुत बुरी तरह से प्रभावित किया है लेकिन अब इन सब लोगों का काम भी दिरे दिरे पट्र की तरह प्लोट रहा है चलिए कुछ व्यापारियों के पास आपको सबसे पहले में लेकर चलने की कोशिश करूंगा और उनसे ही पूस्ते हैं कि किस तरह से जो व्यापार कारोबार है व ग्यारा बज़े से बाद एक दो कंटे गिराख होता है फिर दूप की वज़े से फिर गिराख भाबी टाउन जाता है अनलोग टूट तो आ चुका है अब अनलोग थी में आप किस तरह के रियायतों के उम्मीद कर रहे हैं हम चाहते हैं कि दुकाने सुबह नो बज़े से ल दुकाने बंद रही है इसका असर तो हमारे वियापारी यह तो कह रहे हैं कि दिरे दिरे जो कामकाज है जो कारोबार है वो पट्री पर लोट रहा है लेकिन अभी भी जो समय है जो सवेरे 6 से लेकर के शाम 4 बजे तक का है उसमें और ज़्यादा इजापा किये जाने की भी दरकारे चलिए बाजार का हाल हमने आपको दिखाया एक रियल्टी चेक भी आपको दिखाने की कोशिश करते हैं कि फिलाल जिस सावचेती की बात ये व्यापारी बंदू कह रहे थे वो सावचेती बाजारों में कितने लोग बरत रहे हैं चलिए ये एक बिल्कुल लाइव रियल्टी चेक है आप देखेंगे कि अभी तक जो जो तस्वीरे कैमरे में कहद हुई है आम तोर पर आपको यहां पर लोग मास्क में नज़र आएं लेकिन मैं आपको इसी इलाके में पुरानी सब्जी मंडी के अंदर लेकर चलने की कोशिश करता हूँ और वहां का रियल्टी चेक आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ कि यहाँ जो खरिददार हैं जो दुकान दार हैं वो कितने गम्बीर हैं चलिए मैं सब्जी मंडी के अंदर आ चुका हूं और अंदर की देखेंगे तो जितने दुकानदार फिलाल अभी तक हमको खासकर सब्जी विकरता जो नज़राएं हैं वो सब मास्क में नज़राएं तो ये एक अच्छी तस्वीर एक सुकत तस्वीर क्योंकि सब्जी मंडी वो जगे है जहां संक्रमन को लेकर के ज़्यादा आशंकाएं रहती है ज़्यादा संभावनाएं रहती है उसके फैलने की चलिए कुछ इके दुके लोग ऐसे भी हमको जिन्होंने कैमरा देखने के बाद मास्क चड़ाया है लेकिन फिर भी आम तोर पर जो यहां पर खरिदार हैं और जो दुकानदार हैं वो सब मास्क में नज़राएं हैं सब्जी मंडीम आये हैं अभी कोरोना गया नहीं बहु जी तो क्या-क्या एतियात बरत रहे हैं वैसे दिरे दिरे खोलना चाहिए अभी और ज्यादा पाबंधिया रहनी चाहिए थोड़ी बहुत तो देखे नागरिगां की राय यह है कि दिरे दिरे जिस तरह से अनलोग किया जा रहा है वो ठीक है और सब को सयोग देना पड़ेगा सब को भागीदारी निभानी पड़ेगी स सब को जागरूक रह करके और सरकारी जो प्रयास है उनमें अपना अपना कंट्रिबूशन करना पड़ेगा चलिए मैं खुद भी बहुत संतोश मैसूस कर रहा हूं इन तस्वीरों से जितने भी सब्जी लिकरता अभी तक हमने देखे हैं हम कम से कम दरजनों दुकानों को कर चुके हैं वो सब कम्प्लीटली मास्क में नजर आ रहे हैं और ये एक बहुत अच्छी तस्वीर है पुराने सब्जी मंडी कोटा से ये लाइव रियल्टी चेका आफस्ट इंडिया पे देख रहे हैं जितने भी दुकानदार हमें दिख रहे हैं बलकि जो खरीदार भी हमें दिख रहे हैं वो इस वक्त मास्क में दिख रहे हैं और जाहिर तोर पर ये तस्वीर जो है वो बहुत सुकुन देने वाली है क्योंकि सब्जी मंडियों में आम तोर पर भीड़बार ज़्यादा रहती है खरीदार भी ज़्यादार रहती है और वहां पर हाईजिन का भी ज़्यादा ख्याल रखा नहीं जाता है, वहाँ पर आम तोर पर गंदगी भी हो जाती है, लेकिन यहाँ जिस तरह से दुकानदार सजग नजर आ रहे हैं, वो एक अच्छी तस्वीर है, कोटा में लगातार कोटा की जनता एतियात बरत रही है, लापरवाही नहीं बरत र फिरो शायद इसी का नतीजा है कि कोटा में भी कोटा में भी कोटा के केस अब ना के बराबर हो चुके बहुत कम हो गएं